नितिवच्चन अध्याय आठ क्या बुद्धी नहीं पुकारती है? क्या समझ उचे शब्द से नहीं बूलती है? वह तो उचे स्थानों पर मार्ग की एक ओर और तिर्मुहानियों में खड़ी होती है. भाटकों के पास नगर के पैठा में और द्वारोही में वह उचे स्वर से कहती है कि हे मनुशो मैं तुमको पुकारती हूँ और मेरी बात सब आदमियों के लिए है. हे भोलो चतुराई सीखो और हे मुर्खो अपने मन में समझ लो. सुनो क्योंकि मैं उत्तम बाते कहूंगी और जब मुह खोलूंगी तब उससे सीधी बाते निकलेगी और मुझ से सच्चाई की बातों का वर्नन होगा. क्योंकि दुष्टता की बातों से मुझ को गुरुना आती है. मेरे मुह की सब बाते धर्म की ही होती है. उन में से कोई टेड़ी वा उलट फेर की बात नहीं निकलती है. समझ वाले के लिए वे सब सहज और न्यान के प्राप्त करने वालों के लिए आती सीधी है. चांदी नहीं. मेरी शिक्षा ही को लो. और उत्तम कुंदन से बढ़कर ग्यान को ग्रहन करो. क्योंकि बुद्धी मुंगे से भी अच्छी है. और सब मनभावनी वस्तुए उसके तुल्य नहीं है. मैं जो बुद्धी हूँ सो चतुराय में बास करती हूँ और ग्यान और विवेक को प्राप्त करती हूँ. यहोव का भहमानना बुराई से बैर रखना है. घमंड, अहंकार और बुरी चाल से और उलट फेर की बात से भी मैं बैर रखती हूँ. उत्तम युक्ति और खरी बुद्धी मेरी ही है. मैं तो समझ हूँ और पराक्रम भी मेरा है. मेरी ही वारा राजा, हकीम और रईस और पुत्वी के सब न्याई शासन करते हैं. जो मुझसे प्रेम रखते हैं, उनमें से मैं भी प्रेम रखती हूँ. और जो मुझको यतनसे तड़के उठकर खोचते हैं, वे मुझे पाते हैं. धन और प्रतिष्टा मेरे पास है. बरन धरने व और मेरी उपज उत्तम चांदी से अच्छी है. मैं धर्म की बाट में और न्याई की डगरों के बीच में चलती हूँ. जिससे मैं अपने प्रेमियों को परमार्थ के भागी करूँ और उनके भंडारों को भरदू. यहवा ने मुझे काम करने के आरंभ में बरन अपने प्र प्रुथ्वी की सुष्टी के पहले सी से ठहराई गई हूँ. जब न तो गहरा सागर था और न जलके सोते थे तब ही से मैं उत्पन हुई. जब पहाड वा पहाड़िया स्थीरने की गई थी, जब यहवा ने न तो प्रुथ्वी और न मैदान न जगत की धोली के परमानु बनाये थे, इस से पहले मैं उत्पन हुई. जब उसने आकाश को स्थीर किया, तब मैं वहा थी. जब उसने गहरे सागर के उपर आकाश मंडल थेराया, जब उसने आकाश मंडल को उपर से स्थीर किया और गहरे सागर के सोते फूटने लगे, जब उसने समुदर का सिवाना ठहराया कि जल उसकी आग्या का उल्हंगन न कर सके, और जब वह पृत्वी की नेव की डोरी लगाता था, तब मैं कारीगर्सी उसके पास थी, और प्रती दिन मैं उसकी प्रसन्नता थी, और हर समय उसके सामने आनंदित रहती थी, मैं उसकी बसाय हुई पृत्वी पर प्रसन मेरे मार्ग को पकड़े रहते हैं, शिक्षा को सुनो, और बुद्धिमान हो जाओ, उसके विशे में अंसुनी न करो, क्या ही धन्य है, वह मनुष्य जो मेरी सुनता, बरन मेरी डेवडी पर प्रती दिन खड़ा रहता, और मेरे दारों से खंबो के पास दुश्री लगाय रह क्योंकि जो मुझे पाता है, वह जीवन को पाता है, और यहोवा उससे प्रसन्न होता है, परन्तु जो मेरा अपरात करते है, वह अपने ही पर उपद्रव करता है, जितने मुझ से बैर रखते है, वे मृत्यू से प्रती रखते है